हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ayfi online classes में। तो दोस्तों आज की दोस्तों reasoning की क्लास में दोस्तों हम टॉप टेन क्वेश्चन करने वाले हैं। दोस्तों आपका ये पार्ट नंबर पैंतीस है, चौंतीस पार्ट दोस्तों हमने अब तक कंप्लीट कर लिए reasoning के। सभी पार्ट को देखना दोस्तों जरूरी है, सभी में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जाते हैं। वीडियो का दोस्तों सभी का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन दे रखा है, जाकर जरूर देख लेना या फिर दोस्तों चैनल पेज पर जाकर देखना। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। दोस्तों दस क्वेश्चनों में से आप कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं, आप कमेंट में जरूर आंसर देना है। चलिए क्वेश्चनों को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न दोस्तों आपका दोस्तों पहला क्वेश्चन है आपका डायरेक्शन से संबंधित है, इनकी दिशा से संबंधित क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखना है। चलिए क्वेश्चन को शुरू शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको दिशा का ज्ञान होना चाहिए, पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण दोस्तों याद रखना है। अब देखिए दोस्तों, ए ने प्रातः सूर्य की ओर मुंह करके घूमना आरंभ किया। ए ने प्रातः सूर्य की ओर मुंह करके घूमना आरंभ किया, यानी कि सूर्य आपका किस दिशा में उगता है, याद रखना है पूरब दिशा के अंदर, पूरब दिशा में आपको याद रखना है सूर्य उगता है। तो दोस्तों इसने चलिए हम मान लेते हैं दोस्तों पूरब दिशा की ओर दोस्तों ये इतना चला, चलिए मान लें इतना ये घूम गया, यानी कि ए बिंदु दोस्तों याद रखना है। कुछ समय बाद वह अपने दाहिने घुमा, यानी दाहिने कौन सा होता है, सीधा हाथ राइट हैंड साइड में, तो ये दोस्तों दाहिने हमने इसे घुमा दिया। कुछ समय बाद वह दाहिने घुमा, बाद में वह बाएं घूमता है, यानी कि बायां हाथ होता है दोस्तों आपका लेफ्ट हैंड हाथ, लेफ्ट हैंड साइड, तो ये दोस्तों बाएं आपका इधर साइड में ये घूम गया दोस्तों, बायां आपका हो गया। अब दोस्तों बोला है सवाल में, फिर वह दोस्तों दाहिने घूमता है अंत में, अंत में दाहिने दोस्तों फिर राइट हैंड साइड में घूम रहा है, तो दाहिने आपका नीचे की साइड में होगा। अब दोस्तों आपको याद रखना है दाहिने आपसे घूमा, अंत में वह किस दिशा में चल रहा है। अब आपसे पूछा गया है लास्ट में किस दिशा में है, तो दोस्तों आपके नीचे की साइड में, नीचे यानी कि अपने आपके पैरों, याद रखना है दोस्तों अपने पैरों की तरफ चल रहा है, तो पैरों की तरफ दोस्तों नीचे की साइड में कौन सा होता है, दक्षिण दिशा होती है। देखिए यहाँ पर हमें दिशा दक्षिण दिशा, पैरों की साइड में दक्षिण दिशा, अपने सिर पर अपना उत्तर और राइट हैंड साइड पूरब और लेफ्ट हैंड साइड आपका पश्चिम। तो याद रखना नीचे की साइड में दोस्तों तो दक्षिण दिशा आपकी हो जाएगी, ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। याद रखनी सभी समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन के बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन दोस्तों सुरेश बिहारी से अधिक धनवान है, लेकिन इतना धनवान नहीं जितना कि वह विनय। बिहारी से विजय गरीब है, बताइए कि कौन सबसे अधिक धनवान है। तो दोस्तों आपको इस प्रकार क्वेश्चन करना है। लास्ट में दोस्तों आपसे पूछा गया है, गया है उसे दोस्तों सबसे पहले देखें, बताइए कि कौन सबसे अधिक धनवान है। हमें दोस्तों सबसे अधिक यानी कि सबसे ज़्यादा धनवान कौन है उसका हमको पता लगाना है। देखिए सुरेश बिहारी से धनवान है, सुरेश है जो दोस्तों आपके बिहारी से धनवान है, यानी कि बिहारी को दोस्तों देखिए आपको सॉल्व नहीं करना, बिहारी दोस्तों आपको ये होगा, बिहारी को दोस्तों बिहारी से धनवान, तो सुरेश दोस्तों इससे बड़ा है, लेकिन इतना धनी नहीं जितना कि विनय। अब दोस्तों सुरेश से भी बड़ा कौन सा हो गया दोस्तों, सुरेश से भी बड़ा हो गया दोस्तों आपका विनय। अब दोस्तों सुरेश से भी बड़ा कौन सा है आपका विनय हो गया है, याद रखना है। अब दोस्तों आगे सवाल करें, बिहारी से विजय गरीब है, बिहारी से विजय है दोस्तों जो क्या है गरीब है, बिहारी दोस्तों आपको पहले कट गया, बिहारी से विजय गरीब है तो दोस्तों ये और छोटा हो गया। तो बताइए इनमें से कौन सबसे अधिक धनवान, तो विनय आपका हो जाएगा सीधा सा ऑप्शन नंबर सी याद रखना है दोस्तों। इनकी ट्रिक तो आपकी ये है, तो सीधा सा आप सर इसे डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों आपको नहीं समझ में आ रहा है तो इस प्रकार से समझ सकते हैं, सुरेश बिहारी से बड़ा है, चलिए हम मान लेते हैं सुरेश ये होगा दोस्तों, ये क्या है बिहारी से बड़ा है, तो ये चिन्ह दोस्तों बिहारी होगा, बी से बिहारी होगा, याद रखना है। लेकिन इतना धनी नहीं जितना कि विनय। अब दोस्तों सुरेश दोस्तों विनय आपका ये होगा, इससे धनी नहीं है, बिहारी से विजय गरीब है, यानी कि बिहारी दोस्तों आपका ये होगा, इससे गरीब है दोस्तों कौन, विजय। कौन गरीब है दोस्तों याद रखना है, विजय गरीब है। या फिर दोस्तों आप इस प्रकार से सॉल्व कर लें, बताइए सबसे धनी कौन, तो आपका विजय होगा। इस प्रकार से भी कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखना। Option number B, sorry B of sorry Vinay होगा दोस्तों, बिल्कुल सही है, विनय आपको हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर, याद रखना है, सी ऑप्शन आपका सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन दोस्तों कलाई का संबंध संबंध कोहनी से है, यानी कि अब जो कलाई है दोस्तों इसका संबंध किससे बता रहा है, कोहनी से हमें दोस्तों संबंध बता रहा है, याद रखना है। तो घड़ी एडी का संबंध दोस्तों किससे होगा, अब दोस्तों आपको समझना होगा कलाई और कोहनी दोस्तों हाथ का क्या है, ये दोनों दोस्तों हाथ के अभिन्न जोड़ होते हैं। कलाई दोस्तों जोड़ होता है और कोहनी भी आपकी क्या होती है दोस्तों, ये दोनों दोस्तों क्या है जोड़ के जोड़ है दोस्तों कलाई की, याद रखना है। अब एड़ी का दोस्तों किससे संबंध होगा, पाँव, टखना, टांग या फिर घुटना। तो देखिए याद रखना है आपको दोस्तों पाँव तो होगा नहीं, अब दोस्तों आपका टखना, टखना भी दोस्तों इसका नहीं होगा, एड़ी से संबंधित नहीं होता टखना का। अब याद रखना दोस्तों, अब एड़ी का दोस्तों तो क्या आंसर होगा दोस्तों इसका, देखिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा फटाफट से बताएं। तो याद रखना दोस्तों, देखिए टांग, टांग से भी एड़ी का संबंध नहीं होगा। अब दोस्तों आपको बचा घुटना, घुटने का दोस्तों और एड़ी का दोनों का संबंध है दोस्तों, याद रखना घुटना और एड़ी इन दोनों का दोस्तों आपसे क्या हो जाएगा संबंध हो जाएगा। एड़ी घुटना एक अभिन्न जोड़ है दोस्तों, याद रखना है। घुटना और एड़ी क्या है, जिस प्रकार से कलाई और दोस्तों कोहनी है उसी प्रकार एड़ी और घुटना दोस्तों अभिन्न जोड़ है, याद रखना। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का, याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन, किसका संबंध मुट्ठी से वही है जो संबंध दोस्तों पसी पीसने का दांत से है। अब ये दोस्तों आपसे पूछा गया है, यानी कि आपसे मुट्ठी का संबंध दोस्तों आपसे पूछा गया है, मुट्ठी का संबंध क्या रहेगा, जिस प्रकार दोस्तों पसी पीसने का यानी कि पीसने का जो संबंध है दोस्तों किससे, दांत से है। तो दोस्तों आपको मुट्ठी का संबंध आपको बताना है। अब आपको दोस्तों मुट्ठी का संबंध बताना है, यानी कि दोस्तों जिस प्रकार दोस्तों हम दांत से काटने का कार्य करते हैं कि पीसते हैं काटने का कार्य है करते हैं, उसी प्रकार दोस्तों मुट्ठी से क्या करेंगे, मुट्ठी से दोस्तों क्या करेंगे, यानी कि घूंसा मारने का काम करेंगे। घूंसा मारते हो तो घूंसा मारने का घूंसेबाजी में ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर याद रखना है, घूंसेबाजी में इसमें काम करते हैं, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, प्रश्न यदि माइनस का अर्थ दोस्तों भाग है। अब इस क्वेश्चन को दोस्तों सॉल्व करने से पहले आपको उन सभी चिन्हों को पता होना चाहिए। माइनस का अर्थ दोस्तों क्या है, माइनस का अर्थ दो, दोस्तों क्या है आपका, भाग बोल रहा है। अब दोस्तों प्लस का अर्थ बोल रहा है दोस्तों आपका, प्लस का अर्थ है गुना, प्लस का अर्थ क्या है गुना दोस्तों, और भाग का अर्थ है आपका याद रखना दोस्तों घटाना या माइनस करना, और गुना का अर्थ हो जाएगा दोस्तों आपका क्या, जोड़ करना यानी कि प्लस करना दोस्तों। ये सभी दोस्तों आपको पता होना चाहिए, इसमें सवाल में दे रखें। चलिए अब दोस्तों इसे ऑप्शन से सॉल्व करना है। देखिए पहला दे रखा दोस्तों, फर्स्ट नंबर का ऑप्शन दे रखा दोस्तों, देखिए बीस, अब माइनस की जगह दोस्तों हमें क्या करना है, माइनस की जगह करना हमें भाग पाँच, प्लस की जगह दोस्तों करना हमें गुना छः, भाग की जगह करना दोस्तों हमें माइनस माइनस चार, और गुना की जगह दोस्तों हमें क्या करना है प्लस करना है छः, बराबर हमारा आना चाहिए दोस्तों ट्वेंटी सिक्स यानी छब्बीस। पाँच से दोस्तों ये कितने बार गया, चार बार, चार गुना छः माइनस चार प्लस छः बराबर छब्बीस, यानी कि छः गुना चार करेंगे दोस्तों कितना आएगा बीस, माइनस के चार प्लस के छः बराबर में ट्वेंटी सिक्स। अब दोस्तों देखिए बीस और छः कितना होता है, छब्बीस में से चार, छः छः को चौबीस होता है दोस्तों, ये ये हो जाएगा चौबीस, कितना हो जाएगा चौबीस आता है। चौबीस और छः कितना होता है दोस्तों तीस, तीस में से दोस्तों आपका छः गया कितना बचेगा, तीस में से छः गया यानी कि तीस में से चार गया तो कितना बचेगा दोस्तों आपका छब्बीस बच जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ये आपका सही हो जाएगा दोस्तों, याद रखना है। इन चिन्हों को परिवर्तन करके ऑप्शन नंबर ये आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन इसी प्रकार से दोस्तों अलग टाइप का क्वेश्चन है, उसमें दोस्तों आपको ऑप्शन से सॉल्व करना था, इसमें दोस्तों आपको ये आपको दे रखा है और आपके चिन्ह दे रखे हैं दोस्तों, इनको याद रखना है। अब देखिए इसी का अनुसार हम चलेंगे। अब देखिए सोलह, अब दोस्तों सवाल में कह रहा है भाग का अर्थ क्या है, भाग का मतलब है दोस्तों याद रखना है, भाग का अर्थ है गुना करना यानी कि गुना आठ, और गुना का दोस्तों बोल रहा है गुना का अर्थ है दोस्तों घटाना चार, और माइनस का अर्थ दोस्तों क्या है जोड़ यानी कि प्लस करना दोस्तों प्लस आठ, और प्लस का अर्थ क्या है दोस्तों भाग करना, भाग चार। अब दोस्तों आगे इसमें सॉल्व करना है। देखिए अब यहाँ से दोस्तों सीधा सॉल्व कर, चार से कितना बार कटा दो बार, सोलह गुना आठ करने पर कितना आता है दोस्तों अड़तालीस, एक सौ अट्ठाईस माइनस चार प्लस दो, ये दोस्तों हो गया। अब दोस्तों आपके एक सौ अट्ठाईस से दो कितना होता है, एक सौ अट्ठाईस से दो एक सौ तीस माइनस चार करें तो कितना आ जाएगा एक सौ छब्बीस। ऑप्शन नंबर किसने रखा है, ऑप्शन नंबर सी याद रखना दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, इस प्रकार से याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों इसका आंसर देना है। क्वेश्चन है वृक्षों की एक पंक्ति में एक वृक्ष पंक्ति के दोनों सिरों से पांचवा है, पंक्ति में कितने वृक्ष हैं दोस्तों, यानी कि बैठक व्यवस्था से क्वेश्चन है, इसे सॉल्व करना है। वृक्षों की एक पंक्ति में एक वृक्ष पंक्ति के दोनों सिरों से एक ये सिरा हो गया, एक ये सिरा होगा, दोनों सिरों से पांचवा है, यानी कि पांचवा है दोस्तों, मान लें एक दो तीन चार पांचवा दोस्तों, ये हो गया आपका पांचवा नंबर का, याद रखना एक दो तीन चार पांचवा है। और दूसरे सिरे से भी दोस्तों एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, दोस्तों पांचवा दूसरे सिरे से भी होगा, दोनों सिरों से क्या है, पांचवा है। तो पंक्ति में कितने वृक्ष हैं, इनके टोटल कितने वृक्ष हैं ये आपसे पूछेगा, टोटल पूछ लीजिए दोस्तों, याद रखना दोस्तों, यानी कि पाँच प्लस में पाँच प्लस में दोस्तों, अब हमें दोस्तों यानी कि अब हमें इसमें करना क्या है, माइनस का दोस्तों वन करना है। क्यों करना है माइनस का वन, क्योंकि दोस्तों पाँच इधर से भी ले लिया हमने, काउंट कर लिया, और दोनों साइड से दोस्तों पाँच को यानी कितना दो बार काउंट किया, यानी कि पाँच को दोस्तों इधर से भी काउंट किया और इधर से भी दोस्तों दोबारा से काउंट किया, यानी कि दो बार ऐसे काउंट किया, तो माइनस एक इसलिए करना है दोस्तों। पाँच और पाँच कितना होता है दस, दस माइनस एक करने पर क्या जाएगा दोस्तों, आपका आ जाएगा आंसर नौ, आपका हो जाएगा सही आंसर दोस्तों, याद रखना डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निर्देश उस विकल्प को चुनिए जो अन्य से तीन से भिन्न है दोस्तों, उसे आपको चुनना है, यानी कि तीन से भिन्न सरल सा क्वेश्चन दोस्तों। देखिए इक्कीस कितने का दोस्तों मल्टीप्लाई होता है, इन कितने से दोस्तों भाग जाता है इक्कीस में सात का, पचपन में दोस्तों तिरसठ में सात का जाता है, उनचास में दोस्तों सात का भाग जाता है, इन सभी में दोस्तों सात का भाग जाता है, पचपन में दोस्तों आपका नहीं जाता है, तो ऑप्शन नंबर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, याद रखेंगे सभी बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, इनकी भिन्न आपको बताना है। चलिए अगला क्वेश्चन, तो दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन दोस्तों आपके, ये थे आपके दोस्तों दस क्वेश्चन जो आपने कराए थे दोस्तों, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आपको याद रखना है, बी ऑप्शन आपका सही होगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को जो नए जुड़े दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही वीडियो को लाइक करना और दोस्तों इस वीडियो के लिंक को शेयर कर दें सभी। इंपॉर्टेंट क्लास है, रोजाना होती है, जुड़ना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।